नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत। स्वागत है आप सभी का all exam place पे। मैं हूं rohit khera. दोस्तों, mppsc ने prelims का रिजल्ट जारी कर दिया। जी हाँ, रिजल्ट भी जारी किया है, आज ही फाइनल आंसर की जारी की और अभी ही आप देख पा रहे हैं रिजल्ट जारी कर दिया है। अभी फिलहाल जो वेबसाइट पे आपको मैं बता दूं, केवल सिविल सर्विस का आप देख पाएंगे यहाँ पर रिजल्ट जारी किया है। फॉरेस्ट सर्विस का cut off और रिजल्ट जारी नहीं किया गया। इस वीडियो में हम जानेंगे cut off कितना गया है फॉरेस्ट सर्विस, सिविल सर्विस का और उसमें कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है। तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख पाएंगे, ये आपका सिविल सर्विस का जो है cut off जारी कर दिया गया है। जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखा दूं तो cut off में आप देखेंगे तो इस बार cut off थोड़ा सा हाई देखने को मिलेगा यूआर का 162। जी हाँ, एक सौ बासठ मार्क्स आपका cut off गया है यूआर कैटेगरी का, मेल फीमेल दोनों का। एससी में जाएंगे तो 150 गया है cut off और एसटी में जाएंगे तो 142 गया है। ओबीसी में देखेंगे तो 158 है। ऐसे ईडब्ल्यूएस का देखेंगे तो मेल का जो है 158 है और फीमेल का जो cut off यहां पर ईडब्ल्यूएस का गया है वो 156 गया है। इसके बाद आ, अगर आप देखें पीएच कैटेगरी में तो भाई आप श्रवण बाधित का देखेंगे तो 114 है, है ना, दृष्टि बाधित का 140 है, अस्थि बाधित का 142 है और बहुविकलांग का जो है 122 है। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन में अगर आप देखेंगे भूतपूर्व सैनिक का तो यूआर कैटेगरी का 130 है, एससी का यहाँ पर 60 है और एसटी का 60 और ओबीसी का यहाँ पर 96 और ईडब्ल्यूएस का 106 है। अब आप बोलेंगे सर इतना हाई cut off कैसे चला गया, वो भी मैं आपको बताता हूं। साथ में जो प्राविधिक सूची में है, है ना, उसमें अगर आप यूआर कैटेगरी का देखेंगे तो 158 है और ओबीसी का देखेंगे 156 है। टोटल कितने लोगों का सिलेक्शन किया गया मेंस में वो भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि आप मेरे पीछे देख पाएंगे, वैकेंसी जो थी आपकी काफी कम थी सिविल सर्विस में, दो सौ उनतीस पद ही थे केवल, है ना। इसलिए cut off हाई जाने का एक रीजन ये भी हो सकता है क्योंकि दो सौ उनतीस पद ही थे, है ना। इसमें अगर आप देखेंगे तो जो मेन लिस्ट है, जी हाँ, जो मेन लिस्ट है उसमें लगभग आप देखेंगे यहां पर कितने लोग का चयन किया गया है, तो मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर पूरी की चयन लिस्ट, जिसमें आप देख पाएंगे पांच हजार पांच सौ नवासी। जी हाँ, मुख्य सूची में आप देखेंगे तो पांच हजार पांच सौ नवासी लोगों का चयन किया गया और प्रोविजनल लिस्ट में जो चयन किया गया है लगभग आप देखेंगे तो वो एक हजार के आसपास है, है ना। जैसे ये पांच हजार पांच सौ नवासी लोगों का चयन किया गया है मुख्य सूची में मेंस के लिए। और, और आप दूसरी कैटेगरी में देख लें तो इसमें मैं आपको दिखा देता हूं टोटल कितना चयन किया गया है, तो आपको वो भी क्लियर हो जाएगा।
ये देखिए आप, प्रोविजनल लिस्ट में एक हज़ार तिहत्तर लोगों का चयन किया गया है। एक हज़ार तिहत्तर लोगों का चयन किया गया वही फॉर्मूला बीस गुना प्लस समान अंक वाला अप्लाई किया गया है यहाँ पर। तो इतने लोगों का मुख्य परीक्षा के लिए चयन किया गया है और ज़ाहिर सी बात है, ये रिज़ल्ट आपके सामने है, आपके मार्क्स कितने हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। फॉरेस्ट सर्विस का कट ऑफ़ जल्दी ही जैसे आपकी वेबसाइट पे आता है, मैं आपके लिए वीडियो लेके आ जाऊँगा। तो आप लोग बिल्कुल अपडेट रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही और अपडेट्स के लिए। मिलता हूँ मैं आप लोगों से जल्दी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।